नमस्कार, सभी विद्यार्थियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत जो बदलाव बीएससी प्रथम वर्ष विद्यार्थियों के पाठ्यक्रम में किए गए हैं, आज उसकी जानकारी मैं दूँगी। आज इस वीडियो में आपको सैद्धांतिक पाठ्यक्रम की जानकारी दूँगी। जैसे कि शिक्षा नीति में जो प्रथम वर्ष का कार्यक्रम है बीए बीएससी सभी स्तर के लिए वह प्रमाण पत्र स्तर का कार्यक्रम है। इसका परिचय इस प्रकार से है। कार्यक्रम का कैटेगरी प्रमाण पत्र है, कक्षा बीएससी प्रथम वर्ष, सत्र 2021-22। सैद्धांतिक पाठ्यक्रम विषय प्राणी शास्त्र का कोर्स कोड है S one Z double O L one T. Course का शीर्षक है जंतु विविधता अकशेरुकी, प्रश्न पत्र वन। कोर्स टाइप आपका जो है वह कोर कोर्स है, मतलब मेन सब्जेक्ट है। पूर्व अपेक्षित यदि हो, इसका मतलब यह होता है कि जो विद्यार्थी इस कोर्स को पढ़ने वाले हैं उन्होंने अपनी बारहवीं कक्षा में इस विषय का अध्ययन किया हो, जैसा कि पढ़ाया ही जाता है बायोलॉजी के सिलेबस में एनिमल डाइवर्सिटी का, टेक्स टेक्सोनॉमी का सिलेबस रहता है, तो विद्यार्थी वह पढ़ करके ही पास होकर के बीएससी प्रथम वर्ष की कक्षाओं में एडमिशन लेते हैं। और कोर्स अधिगम उपलब्धि, that is called learning outcome, course learning outcome. जब ये आप प्रश्न पत्र पढ़ चुकेंगे, इस प्रश्न पत्र के अंदर आप पूरे सिलेबस का अध्ययन कर चुके होंगे, तब आपके अंदर क्या बदलाव आना चाहिए, आपकी बौद्धिक क्षमता में, आपकी स्किल में किस प्रकार का बदलाव आएगा, परिवर्तन आएगा, यह उससे संबंधित है। तो जब आप इस कोर्स को पढ़ लेंगे तो इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद सभी विद्यार्थियों में किस प्रकार की कैपेबिलिटी होगी। नंबर वन, अकशेरुकी संघ के जंतुओं का व्यवस्थित वर्गीकरण, जातिगत एवं उनके विकास की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। आप जब ये सिलेबस पढ़ेंगे तो आपको इस प्रकार की उपलब्धि प्राप्त होगी। दूसरा, विभिन्न संघ के जंतुओं की आकारिकी, शरीरी संरचना एवं कार्यों को समझ सकेंगे। तीसरा, मानव कल्याण के लिए विभिन्न जंतुओं का आर्थिक, पारिस्थितिक एवं चिकित्सीय महत्व के बारे में भी ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे, क्योंकि विज्ञान वही विषय है जो मानव के कल्याण में उपयोग होता है। तो जब आप इस विषय को पढ़ेंगे तो आप इस विषय के ज्ञान को अपने व्यवहारिक जीवन में, दैनिक जीवन में भी इसका सफलता से प्रयोग कर पाएंगे। इस कोर्स को ख़त्म करने के बाद जब एक वर्ष में आप इस पाठ्यक्रम को ख़त्म कर लेंगे, तब आपको जो क्रेडिट वैल्यू दी जाएगी इस प्रश्न पत्र की, वह होगी चार।
और इसका जो मूल्यांकन के लिए परीक्षा के लिए निर्धारित जो अंक हैं, अधिकतम अंक 25 और 75। 25 अंक आंतरिक मूल्यांकन के लिए है और 75 नंबर आपके सैद्धांतिक लिखित परीक्षा के लिए निर्धारित है। आपको इस प्रमाण पत्र को प्राप्त करने के लिए न्यूनतम आपके पास 33 प्रतिशत मार्क्स आना आवश्यक है। यदि आप इस प्रश्न पत्र के कोर्स को पूरा करने में 33 प्रतिशत से कम अगर आपका अंक आता है तो आप इस प्रमाण पत्र की पात्रता नहीं होंगे। विद्यार्थियों, इसी प्रकार से बीएससी प्रथम वर्ष के लिए प्राणी शास्त्र के द्वितीय प्रश्न पत्र भी इसी प्रकार से निर्धारित है, परंतु इसमें जो पाठ्यक्रम है उसके पाठ्यक्रम के पॉइंट्स अलग हैं। तो मैं आपको सैद्धांतिक पाठ्यक्रम भाग एक के अंतर्गत प्राणी शास्त्र विषय के द्वितीय प्रश्न पत्र की जानकारी भी दे रही हूँ। तो इस प्रकार से जो द्वितीय प्रश्न पत्र है वह भी कार्यक्रम प्रमाण पत्र के अंतर्गत ही है और यह सत्र 2021-22 से प्रारंभ किया जा रहा है। इस कोड का, इस प्रश्न पत्र का जो कोड है वह है S one Z double O L two T. Course का शीर्षक है कोशिका विज्ञान, प्रजनन विज्ञान एवं परिवर्धन जैविकी। इसका जो कोर्स का टाइप है वह है कोर्स कोर कोर्स। पूर्व अपेक्षित मतलब आपके पास क्या पूर्व ज्ञान होना चाहिए। आपने ट्वेल्थ क्लास में कोशिका के विज्ञान के बारे में कुछ ना कुछ जानकारी अध्ययन तो किया ही होगा, यह उसी से संबंधित है। तो आपने क्या पढ़ा होगा बारहवीं कक्षा में कि इस पाठ्यक्रम का अध्ययन करने के लिए छात्र ने बारहवीं में जीव विज्ञान विषय का अध्ययन किया हो, मतलब कोई कॉमर्स और मैथ्स वाला इस कोर्स को नहीं पढ़ सकता है। अब हम आ जाते हैं इसके कोर्स लर्निंग आउटकम पे। जब विद्यार्थी प्राणी शास्त्र प्रमाण पत्र के प्रथम द्वितीय प्रश्न पत्र का अध्ययन करेंगे तो पाठ्यक्रम का पूर्ण अध्ययन करने के बाद छात्रों में जो उपलब्धि और जो बौद्धिक बदलाव आएगा वह इस प्रकार से है। नंबर वन, आप यह जानने में सक्षम रहेंगे कि जीवन क्या है, कोशिकीय स्तर पर कैसे कार्य करता है और इसकी समझ विकसित, इसके बारे में समझ विकसित होगी। कोशिका विज्ञान, प्रजनन और परिवर्धन, जैविकी की प्रकृति और आधारभूत अवधारणा को ज्ञान आप प्राप्त कर सकेंगे। कोशिका झिल्ली, कोशिकाओं की संरचना तथा कार्यों को समझ सकेंगे। मानव कल्याण के लिए लागू की जाने वाली नवीनतम प्रजनन तकनीकों के महत्व को समझ सकेंगे। इसी प्रकार से भ्रूण के विकास का सामान्य अध्ययन एवं क्रमिक विकास के विभिन्न चरणों का ज्ञान, साथ ही किस तरह से बहुकोशिकीय जीव में विकासात्मक प्रक्रियाएं होती हैं के ज्ञान को आप समझ सकेंगे। और अंत में विभिन्न जंतुओं के विकासवादी विकास की समझ भी आपको प्राप्त हो सकेगी। और जब आप इस प्रश्न प्रश्न पत्र को पूर्णतः अध्ययन कर लेंगे और तो इसका जो क्रेडिट मान है।
वह चार निर्धारित किया गया है और इसका मूल्यांकन भी प्रश्न पत्र क्रमांक एक के अनुसार ही होगा। 25 अंक आंतरिक मूल्यांकन के लिए और 75 अंक बाह्य मूल्यांकन लिखित परीक्षा के लिए। और इस प्रश्न पत्र को उत्तीर्ण करने के लिए आपको कम से कम 33 प्रतिशत अंक अर्जित करना आवश्यक होगा।